जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आप लोग हर बार यही बोलते हैं कि मैं कभी भी यूट्यूब पर ज्ञान की बात नहीं बताता हूँ। एक काम करता हूँ, आज मैं आप लोगों को अपनी ट्रेड का पूरा ब्यौरा देता हूँ और तीन तीस के फॉर्मूले को डिकोड करने का पूरा आप लोगों को छूट है। किस टाइम पर मैंने क्या ट्रेड ली उसको देखकर इस फॉर्मूले को डिकोड कर लो और अपना खूब प्रॉफिट करो। आज जो Bank nifty अभी लाइव मार्केट चल रही है, पैंतालीस हज़ार एक सौ तीस रुपये का रेट चल रहा है। मैं आप लोगों को अपनी ट्रेड दिखाता हूँ, मैंने किस टाइम पर Bank nifty में पुट बाय करी, Bank nifty की कॉल बाय करी, एंटर कहाँ किया, किस टाइम पर एंटर किया, किस टाइम पर मैंने एग्जिट किया, वो सारी आपको मैं डिटेल दिखाता हूँ। सबसे पहले आप लोग एक काम कीजिए, एक कॉपी और पेन उठाओ, उसमें देखो नौ बजकर अट्ठारह मिनट चौदह सेकंड पर Bank nifty तेरह सितंबर की एक्सपायरी है, चवालीस नौ सौ की पुट बाय करी थी। एम आई एस में मार्केट पे दो सौ अट्ठारह रुपये तिरालीस पैसे का भाव था और क्वांटिटी थी छः सौ, ठीक है। इसके बाद में इसके नौ मिनट के अंदर नौ बज के सत्ताईस मिनट सात सेकंड पर Bank nifty तेरह सितंबर एक्सपायरी चवालीस नौ सौ की पुट हमने मार्केट पे काट दी, छः सौ क्वांटिटी थी, दो सौ अड़तीस रुपये बहत्तर पैसे पर। कितना पॉइंट लिया? लगभग बीस पॉइंट लिया हमने। बीस कहाँ, हाँ बीस ही लिया, बीस पॉइंट लिए और मैंने यहाँ प्रॉफिट बुक कर लिया सुबह सुबह के टाइम पर। दूसरी जो ट्रेड थी उसमें Bank nifty तेरह सितंबर की एक्सपायरी चवालीस नौ सौ की हमने कॉल बाय करी। एम आई एस में मार्केट पे तीन सौ क्वांटिटी थी सिर्फ, छः सौ पैंसठ रुपये पर बाई की हमने। और इसको हमने नौ बज के छत्तीस मिनट पे, ये देखो यहाँ पर लिखा ना नौ बज के छत्तीस मिनट बावन सेकंड पर इस कॉल को हमने बेच दिया और दो सौ पचानवे रुपये पैंसठ पैसे का प्रीमियम था, तीन सौ क्वांटिटी हमने निकाल दी। ये दो क्वांटिटी ही मेरी आज सुबह की मेजर क्वांटिटी थी, मतलब बारह हज़ार रुपये करीब इसमें आया था, इसमें भी लगभग इतना ही आया था। फिर उसके बाद मैंने दस बज के छत्तीस मिनट पर फिर से Bank nifty की कॉल बाय करी और डेढ़ सौ क्वांटिटी, फिर डेढ़ सौ क्वांटिटी, फिर ये तीन सौ क्वांटिटी। आप लोग देख रहे हैं कि ट्रेडिंग स्टाइल कैसा है, पहले छः सौ क्वांटिटी, फिर उसकी आधी कर दी और फिर उसकी भी आधी कर दी। ये एक तरीका होता है। इसके बारे में भी मैं एक दूसरी वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं पूरा आप लोगों को बताऊंगा कितनी क्वांटिटी, कितना कैपिटल यूज़ करना चाहिए। ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ मैं स्पेशली अपने स्टूडेंट के लिए बना रहा हूँ, लेकिन जो आउटसाइडर है, जो मुझे फॉलो कर रहे हैं, उनको भी मदद मिल जाएगी। और फार्मूला तुम डिकोड कर लो, जैसे मैंने बताया नौ बज के अट्ठारह मिनट पे तीन मिनट के टाइम फ्रेम पर मैंने Bank nifty में काम किया है। नौ बज के अट्ठारह मिनट ये याद रखना, नौ बज के सत्ताईस मिनट याद रखना, नौ बज के तीस मिनट, नौ बज के छत्तीस मिनट, ये चार टाइम को याद कर लो, लिख लो और इसको हम ग्राफ पर देखते हैं। नौ बजकर अट्ठारह मिनट की मैंने ये कैंडल लगा दी तीन मिनट की, ये वाली कैंडल है, मतलब थोड़ा सा रेट ऊपर में होगा यहाँ पर, ठीक है। मैंने एग्जिट कहाँ पर किया है, नौ बज के सत्ताईस मिनट पे, मतलब इस कैंडल पे किया है, लो को टच करते ही, जैसे लो ब्रेक किया और यहीं पर मैंने निकाल दिया, एग्जिट किया। तो अब यहाँ से यहाँ तक की दूरी बहुत छोटी है। सुबह के टाइम में अगर प्राइस जल्दी मूव करता है तो आपका प्रीमियम भी बड़ी तेज़ी से मूव करता है। तो यहाँ पर मुझे अच्छा प्रॉफिट मिल गया, 600 क्वांटिटी ली थी। इसके बाद में अगली जो हमारी ट्रेड है, अब इसको तुम डिकोड कर लो, कैसे करना है देख लेना। अगला है नौ बज के तीस मिनट पे मैंने bank Nifty कॉल बाय कर ली चवालीस नौ सौ, छः मिनट के अंदर निकाल दी थी। नौ तीस में देख लेता हूँ कहाँ पर है, नौ तीस मतलब यहाँ पर इस वाली कैंडल पे मैंने यहाँ पर बाय किया नौ बज के छत्तीस मिनट पे। नौ बज के छत्तीस मिनट भाई ये हो जाता है, जैसे ही ये वाली कैंडल पूरी हो गई तीन मिनट की, मैंने तुरंत निकाल दिया, मतलब लो पर निकाला। फिर मैंने बाय कहाँ किया, लगभग इस कैंडल पे मैंने बाय किया नौ बज के तीस मिनट पे, यहीं पर ही बाय कर लिया और फिर मैंने यहाँ निकाल दिया। तो इतनी जो दूरी है, देखो यहाँ से यहाँ तक की दूरी, जब एकदम से प्राइस मूव करता है तो प्रीमियम भी बड़ी तेज़ी से मूव करता है। तो मुझे यहाँ से यहाँ तक अच्छा प्रॉफिट मिला। पहले मैंने 600 क्वांटिटी लगाई, फिर मैंने 300 लगाई, उसके बाद में मैंने उसकी भी आधी कर दी। तो ये एक ट्रेडिंग स्टाइल होता है जिससे कि आपको कभी नुकसान होने की संभावना होती ही नहीं है। ठीक है, ये मैंने डिकोड कर दिया। आ, नहीं डिकोड तो आप करोगे, बता दिया मैंने। अब देख लो यहाँ पर क्या बना था, कोई हैमर बना हो, बुलिश एंगल्फिंग बना हो, कुछ भी बना हो, जो कहते हैं ना कि छः कैंडल, छः कैंडल पे काम होता, वो छः कैंडल आप लोग यहाँ पर ढूंढो और ट्रैप फार्मूला जो आप यूट्यूब से पढ़ रहे हो उसको देख लो। और मुझसे अगर जानना है ट्रैप फार्मूला तो दिल्ली आपको दर्शन देने पड़ेंगे, मेरे करने पड़ेंगे, फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा। अब बात करते हैं दोस्तों, मैंने पाँच दिन के अंदर पाँच लाख को पाँच लाख कैसे बनाया। रिस्क मैनेजमेंट, Money Management, इसको समझते हैं हम सबसे पहले।
कल के दिन जो मेरी ट्रेड लगी थी उस टाइम पर जो क्वांटिटी थी वो 900 क्वांटिटी थी। आज मेरी क्वांटिटी 600 हो गई, फिर उसके बाद 300 हो गई, फिर उसके बाद 150 हो गई। यही एक तरीका है जिससे आप अपने रिस्क को कम करके और प्रॉफिट को, मुनाफे को ज़्यादा कर सकते हो। देखो, जो मुझे सुन रहे हैं मेरे स्टूडेंट है और जो स्टूडेंट नहीं भी है उनके लिए भी सबसे बड़ा जो सब्जेक्ट है बाज़ार का वो है Money Management. अगर आपको पैसा मैनेज करना आ गया, ये समझ आ गया कि कब किस टाइम पर कितना पैसा लगाना चाहिए, तो बाज़ार में आपको कोई हरा ही नहीं सकता। किसी का भी सेटअप ले लो, किसी की स्ट्रेटजी ले लो, ये छोटे मोटे जो टेक्निकल आप लोगों ने पढ़े हैं उसको भी ले लो, उसके साथ साथ <clears throat> आपका Money Management अच्छा होता है तो बहुत बढ़िया प्रॉफिट निकालोगे बाज़ार से। तो Money Management में करना क्या है, जैसे मैं अपने फॉर्मूले की बात करता हूँ और जो मेरे स्टूडेंट मेरे फॉर्मूले पे काम करते हैं उसमें क्या करना, मान लो आपका पाँच लाख रुपए है, पाँच लाख रुपए में से ढाई लाख रुपए एक बार में लगा देना, मतलब फिफ्टी परसेंट का कैपिटल आपको यूज़ करना है। और फॉर्मूला तो पता ही है आपको, लेकिन जो फिफ्टी परसेंट आप यूज़ करेंगे उसके लिए आपको ये सुनिश्चित कर लेना है कि जो सेटअप बना है वो पक्के वाला होना चाहिए। पक्के वाला मालूम है, इसकी कैटेगरी मैं इस वाले बैच में बनाऊंगा कि पक्के वाला कौन सा है, कच्चे वाला कौन सा है, जिसमें श्योरिटी है वो कौन सा है, और जो एक मन में जो अंदर जुआरी बैठा रहता है ना, उसको शांत करने के लिए जो ट्रेड लगानी होती है उसमें कौन से कितना कैपिटल यूज़ करना है। तो पक्के वाले का मतलब आप लोगों को मैंने समझाया था ना कि मेन सपोर्ट रेजिस्टेंस जो होते हैं और जो फार्मूला पढ़ा रखा उसके हिसाब से अगर काम करोगे तो फिफ्टी परसेंट यूज़ करना है, ठीक है। और जैसी टारगेट आया, पहला टारगेट आने के बाद में सुबह के टाइम में मॉर्निंग सेशन में हमारे दो सेशन है। पहला सेशन कौन सा है? पहला सेशन है सवा नौ बजे से साढ़े दस बजे, मैक्सिमम ग्यारह बजे तक का। तो ग्यारह बजे तक आपको फिफ्टी परसेंट कैपिटल यूज़ करके बाज़ार से एग्ज़िट कर जाना है। और जब एक ही छलांग लगती है, उस छलांग में जितना प्रॉफिट आता है आपने बुक किया, उसके बाद में बाज़ार आपको ये बहुत सारे टीआरएस दिखाएगा, उल्टा हथौड़ा, बियरिश एंगल्फिंग, बुलिश एंगल्फिंग, किसी पे काम मत करना। पहली ट्रेड लेना है और फिफ्टी परसेंट मार्जिन यूज़ करना है। प्रॉफिट आया, अच्छा प्रॉफिट आएगा, उसको बुक करके शांत बैठ जाना, फिर काम नहीं करना। इसके बाद में क्या करोगे, फिर जो छोटे मोटे सपोर्ट रेजिस्टेंस है, अगर आपका मन करता है, आपका मन कहता है कि नहीं मुझे अब ट्रेड करनी है, थोड़ा सा और रिस्क ले लेता हूँ, अब क्या करना, यहाँ पर आपको ढाई लाख रुपए लगाए थे पहले, और प्रॉफिट आपका मान लो पचास हज़ार या एक लाख या डेढ़ लाख या दो लाख आ गया, कुछ भी आ गया। अब आपको ये करना है कि आप जो रिस्क लेंगे, एक लाख रुपए प्रॉफिट आया तो फिफ्टी थाउजेंड का रिस्क लेंगे, ठीक है। फिफ्टी थाउजेंड का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए और जो कैपिटल यूज़ होगा आपकी बार, अब होगा आपका कैपिटल डेढ़ ढाई लाख का आधा कर दो, लाख सवा लाख रुपए यूज़ करना आपको। मान लो डेढ़ लाख भी यूज़ करते हैं या लाख रुपए सवा लाख रुपए, इतना कैपिटल यूज़ किया। अब जो ट्रेड लगेगी उस ट्रेड के अंदर आपका मैक्सिमम स्टॉप लॉस फिफ्टी थाउजेंड का, मतलब आपका फिफ्टी परसेंट का स्टॉप लॉस, जो कि हमारा बनता नहीं है। हमारा जो स्टॉप लॉस बनता है वो दस पंद्रह परसेंट का बनता है मैक्सिमम। तो ऐसे केस में क्या करो, जो मैक्सिमम रिस्क लेना है वो आपको फिफ्टी थाउजेंड का। ऐसे में क्या होगा कि ट्रेड अगर आपकी फेल भी हो गई, पहले आपने कमाया लाख रुपए था, अब फेल भी हो गई, फेल तो नहीं हो सकती वैसे, फेल तब होगी जब आप साढ़े दस से एक बजे के बीच में काम करोगे और नियमों का उल्लंघन होगा। तो ऐसे केस में भी जो टैलेंटेड है वही निकाल सकता है, और गलती भी हो जाए तो उसमें क्या है, फिफ्टी थाउजेंड गया, एग्जिट कर जाओ। देखो आप लोग कहते हैं कि पी एन एल दिखा दो, या तो आप पी एन एल ले लो या फिर वो ज्ञान ले लो जिससे आप अपना पी एन एल भी प्लस में ला सकते हो। एक तो फार्मूला है और एक पी एन एल है। मेरा पी एन एल मान लो प्लस में है, तो मेरे प्लस वाले पी एन एल को देख के क्या आप लोग भी प्लस में आ सकते हो? इसका जवाब देना। और एक फार्मूला मैं आप लोगों को दे देता हूँ, उस फार्मूले पे काम करके आप प्लस में आ सकते हो कि नहीं, इसका भी जवाब दे देना, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ कि फार्मूला आप लोगों को मिल गया, उस फार्मूले पर अगर मैं गलती करता हूँ तो मेरा पी एन एल माइनस में चला जाएगा। जैसे कल गया था माइनस में भी, माइनस में गया क्या, मैंने भी देखो अभी आपको समझा ना, रिस्क मैनेजमेंट Money Management बहुत ज़रूरी है। कल के दिन मैंने सेवेंटी फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट लिया, तो मैंने सोचा था कि मैं जैसे थर्टी फाइव थाउजेंड का नुकसान होगा मैं एग्ज़िट कर जाऊंगा। लेकिन क्या है कि जो ट्रेडर की मनोस्थिति होती है वो इस प्रकार होती है कि चलो और थोड़ा देख लेता हूँ, और थोड़ा, तो थोड़ा थोड़ा देखते देखते मैंने क्या किया, लास्ट में एट्टी थाउजेंड पर एग्ज़िट किया उसको। फिर भी मैंने क्या किया, पाँच हज़ार रुपये तो नुकसान हुआ, कोई बात नहीं, नो प्रॉफिट नो लॉस पर उठना भी बहुत बड़ा प्रॉफिट होता है। फिर उसके बाद मैंने देखा भाई लॉस को कवर करना है। एक तो जब लॉस को कवर करने के लिए काम करते तभी नुकसान होता है। पहले जब थर्टी फाइव थाउजेंड का नुकसान हुआ था तो मैं उसको कवर करने के लिए ट्रेड कर रहा था, इसलिए मेरा भी नुकसान हो गया और फॉर्मूले पर मैंने काम ही नहीं किया। फॉर्मूले पे काम नहीं करूँगा तो नुकसान हो जाएगा, और फॉर्मूले पे काम किया तो प्रॉफिट आएगा। फिर बाज़ार बंद हो गया, मैंने क्या किया, मैंने देखा कि नेचुरल गैस में अच्छा अपना सेटअप बन गया है, फार्मूला लग गया है, मैंने एनजी में काम कर लिया, कमोडिटीज़ में काम कर लिया, तो मेरे को सेवेंटी एटी थाउजेंड का कल प्रॉफिट हो गया, तो नेट में मेरा फिर प्रॉफिट आ गया। तो इस तरीके से अगर आप फार्मूले पर काम करोगे तो आपका पीएनएल प्लस हो जाएगा, और फार्मूले को ब्रेक किया तो पीएनएल किसी का भी माइनस हो सकता है। और मेरे पीएनएल से भाई साहब आप कभी भी नहीं कमा सकते। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि जिसको आप देखते हो, जिसको आप फॉलो करते हो, उसके जैसा कभी नहीं बन सकते हो, ये सत्य है। चाहे वो कोई भी कितना ही बड़ा यूट्यूबर हो, कोई सेलिब्रिटी हो, उसके जैसा नहीं बन पाओगे। हाँ, उसके जैसा बनना है तो उसकी उस आदत को पकड़ो, वो क्या कर रहा है, तब उसके जैसा बन जाओगे आप। एक एग्जाम्पल मैं आप लोगों को देता हूँ कि आचार्य द्रोण, जिन्होंने अर्जुन को सिखाया, बाण विद्या सिखाई, आचार्य ने एक विद्या सिखाई, एक टेक्निक बताई, प्रैक्टिस अर्जुन ने करी, वो एक फार्मूला दिया 3-30 का उनको, और उस फार्मूले पर अर्जुन ने काम किया तो एकदम बढ़िया निशाने लग रहे थे सारे। ना भीम लगा पाया, ना युधिष्ठिर लगा पाया, नकुल सहदेव, कोई भी नहीं लगा पाया निशाने बढ़िया। तो पीएनएल प्लस में किसका गया? सिर्फ अर्जुन का गया। आज बच्चों का रजिस्ट्रेशन हुआ है और ये जो बच्चे आएंगे और पिछले 5 दिन में जो ट्रेड की है, कौन सी ट्रेड कब कहाँ पर की है, किस वजह से की है, आप पूछ सकते हो, मैं बताऊंगा बिल्कुल धड़ल्ले से। और जो फार्मूला आप लोगों को सिखाता हूँ, सिखा रहा हूँ, उस पर नहीं हो तो भाई साहब बैच से उठ के चले जाना, फीस ले जाना वापस कि भाई गलत ट्रेड मार रहे हैं अपने मन मर्जी से, यह फार्मूला कुछ और है, हमें सिखा कुछ और रहे हैं। ठीक है, तो कोई भी क्वेश्चन कर सकता है। कल से बैच शुरू हो जाएगा, फिर बैच की छोटी-छोटी वीडियोस आएंगी। जय हिंद, वंदे मातरम। स्टॉप लॉस लगा के काम करो और Money Management पर ध्यान दीजिए। जय हिंद।